ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक श्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 अक्टूबर बुद्वार के रासी फल के बारे में कि इहां दिन मित्वन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथों नासी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदाएक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तो और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफी लाबदाएक साबित होंगे दोस्तो साथ इसाथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कार्यों पर आज आप विशे सुरूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सद्यों प्योग करें दोस्तो कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कार्यों के परती आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें इस से आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा सम्मंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तू सम्मंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तों किसी मित्र के मुशीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसमें आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापो के पिरती आज आपका रुजहान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज आप अपने स्वयभाव पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वहवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्षे से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तो आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुसा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर ले दोस्तो बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दरसन देने की आपको आवश्चकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संभावना बन रही है दोस्तो अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजदी की रिष्टेदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तो अपने श्वबाव में लचीला पन रखें तता रिस्तों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है दोस्तो संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परन्तु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहें कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ने ना लें वेवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुश्कलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मानसिक तनाव बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जबकि लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो वहवायत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पा पूर रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप स शुकरती प्राप्थ होगी दोस्तो वैस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परन्तु जीवन साथी आपकी परिसानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तो घर के किसी भी मुद्य को आपस में बैठ कर सांत पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहौल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं इससे आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाइक जीवन काफी खुसनु गलत होने की आज आशंका है विद्ध्यार्तियों को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मुताविक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सलाह आपके वैवसाय के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तो इसकी बहुत अधिक आवशक्ता है इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नोकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो वैवसाय कुदेश्यों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की सुरुवात की हैं तो अब उसके उचिते पेरणाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे नोकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ नए अवसर आज बन रहे हैं दोस्तो आपको अपनी मेहनत के अनु प्रिटा से विचार करें तोकि यह सला आपके लिए काफी फाइदेबन साबित हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं ला परवाई ना करें अपनी द रोजाना योग करें, वैयाम करें, स्वस्त रहें। दोटाकर शीडियों पर रखाएं और मन वन भगवान शरी गनेशी जी का इस मुनार करते रहें और अपनी मनों काम नए माघें ज्या दोस्तों ध्यान रखें कि आप इस संबंद में किसी को कुछ न बताएं और पूरी आस्था रखें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान स्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल ले ही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीग रही सुब फलो की से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो बगवान श्री गनेश जी का सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्री गनेश अवस्त रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद